Hello everyone, welcome to Hamari Sarkari Naukari. तो PDIL में जो है vacancy आया हुआ है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितना है, क्वालिफिकेशन क्या है, salary क्या है, देखते हैं। तो यहाँ जो है PDIL में vacancy आया हुआ है। तो चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए किस में किस किस ब्रांच में आया है, यहाँ पे पोस्ट एक्सपीरियंस सब कुछ मेंशन है। सिविल इंजीनियरिंग के लिए जो है डिप्लोमा इंजीनियर में दो आया है, सीधा सा बात है, और डिप्लोमा इंजीनियर ग्रेड फर्स्ट में एक है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो तीन है। Mechanical engineering piping and material handling में बात करें तो डिप्लोमा इंजीनियर ग्रेड थ्री के लिए जो है बात करें जूनियर एग्जीक्यूटिव तो एक है, और डिप्लोमा इंजीनियर ग्रेड टू का बात करें तो दो है, और डिप्लोमा इंजीनियर ग्रेड फर्स्ट की बात करें तो एक है। तो मैं अभी ग्रेड फर्स्ट ग्रेड सेकंड ऐसे बोलूंगा। Total number of post four. Mechanical engineering machinery की बात करें तो ग्रेड थ्री में जो है आपका जीरो है, ग्रेड टू में जो है वो एक है। चलिए ठीक है, मैं ऐसे करके बताते जाता हूं। इंस्पेक्शन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो ग्रेड टू में जो है दो है और ग्रेड फर्स्ट में एक है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट तीन है। इंस्पेक्शन एंड एनडीटी में जो है वो दो नंबर ऑफ पोस्ट है ग्रेड टू में और एक जो है वो ग्रेड फर्स्ट में। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट तीन हो गया। एसएसपी एंड क्यूसी ऑडिट में जो है एक नंबर ऑफ पोस्ट है और किसमें, ग्रेड फर्स्ट में। फायर स्लैश इंडस्ट्रियल सेफ्टी में जो है इसमें सबसे ज्यादा vacancy लग रहा है, जो कि आठ पोस्ट है ग्रेड टू में और ग्रेड फर्स्ट में तीन है। टोटल मिला के हो गए ग्यारह। ठीक है, total number of post एक। टोटल नंबर पोस्ट की बात करें अगर हम तो ग्रेड टू में जो है सिर्फ और सिर्फ ग्रेड थ्री में एक है, ग्रेड टू में पंद्रह है और ग्रेड फर्स्ट में नौ है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हो गए पच्चीस। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे फिर से अलग अलग है। तो प्रोसेसिंग इंजीनियर के लिए बात करें तो छः, सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो पच्चीस, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो एक, मैकेनिकल इंजीनियरिंग पीवी का बात करें तो तीन है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन की बात करें तो चौबीस पोस्ट है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करें दो, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो सोलह, इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग की बात करें तो आठ। आप लोग अपना अपना डिपार्टमेंट ना सुनते जाओ, बस ये चीज ध्यान रखना। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में सात पोस्ट है, मैनेजमेंट सर्विस में छह है, मैनेजमेंट सर्विस में दो है, इंस्पेक्शन एंड एनडीटी में तीन है, इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग में जो है वो तीन है, और एसएसपी क्यूसी ऑडिट में एक है, मटेरियल मैनेजमेंट में एक है, फिनांस डिपार्टमेंट तो दो है। टोटल नंबर पोस्ट यहाँ पे बात करें तो ग्रेड थर्ड में दस, ग्रेड टू में तिहत्तर और ग्रेड फर्स्ट में चौबीस पोस्ट है। तो इस बात का आपको ध्यान देना है। तो ये जो है भर भर के आया है। अब यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन क्या है। सिविल इंजीनियरिंग के लिए बात करें तो diploma in civil engineering, job description की बा, बात करें तो candidate should be capable of preparing three D model of steel RCC structure on internationally Acceptable software lack framework plus S P three D E T C experience for project in the field for fertilizer. तो इस बात का आपको यहाँ पे रखना है। तो देखिए सब काम मैं अगर बताने लगूं तो बहुत टाइम लग सकता है। तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग का भी डिप्लोमा चाहिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का भी यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग मशीनरी में जो है आपका डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग चाहिए, ठीक है। आप लोग क्या जॉब डिस्क्रिप्शन है वो देख लीजिएगा। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात करें diploma in electrical engineering inspection का बात करें तो डिप्लोमा और equivalent in mechanical engineering with A S N T level two, S S P and Q C audit की बात करें तो B S P honours in chemistry, fire industry की बात करें तो सेफ्टी। तो आपका जो है डिप्लोमा जो है जो भी डिपार्टमेंट है उसमें आपको डिप्लोमा चाहिए, बस यही है लिखा हुआ, ठीक है। चलिए अब यहां पे हम बात करें तो post qualification experience as on तीस छः दो हज़ार बाईस चाहिए। तो आपका मैक्सिमम एज का बात करें, यहाँ पे मेंशन कर दिया है कि post qualification experience as on तीस छः दो हज़ार बाईस इन ईयर, ठीक है। तो ध्यान देना आप लोग इस बात का कि यहाँ पे पीजी एक्सपीरियंस जो है आपका तीस जून से पहले कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट अगर बात करें ये तो पूरा मिला जुला के दिया हुआ है। तो number of tentative vacancy are reserve for category are given below, ठीक है। रिजर्वेशन कैटेगरी में अब अलग अलग देखते हैं, यहाँ पे ना आपको सबसे ज्यादा क्लियर होगा। इंजीनियर ग्रेड फर्स्ट की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट चौबीस है, ठीक है, जिसमें अनरिजर्व के लिए दस है, ओबीसी के लिए पांच है, एससी के लिए पांच, एसटी के लिए एक, ईडब्ल्यूएस के लिए तीन। इंजीनियर ग्रेड टू में बात करें तो तिहत्तर है, इकतीस अनरिजर्व, अठारह ओबीसी, एससी के लिए छह, एसटी के लिए छह, ईडब्ल्यूएस के लिए बारह। इंजीनियर ग्रेड थ्री की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दस है, अनरिजर्व के लिए पांच, ओबीसी के लिए दो, एससी के लिए दो, एसटी के लिए एक, ईडब्ल्यूएस के लिए जीरो। तो ऐसे करके यहाँ पे एक सौ बत्तीस टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है। क्वालिफिकेशन मैंने आपको एज बता दिया, salary बता दिया, ये फॉर्म भरने का, ये फॉर्म भर सकते हो आप इस तरीके से, ठीक है। तो ये PDIL में जो vacancy आया हुआ है वो PDF आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। फर्दर डिटेल्स के लिए आपको बिल्कुल भी घबराने की नीड नहीं है कि सर थोड़ा शॉर्टकट मार दिए। शॉर्टकट इसलिए मारे कि आप समझ सकते हो, अगर फॉर्म भरना होगा तो आप डिस्क्रिप्शन में जो है PDF का लिंक मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं वहां से और आराम से सब कुछ देख सकते हो। तो Hamari Sarkari Naukari चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ। Thank you so much.